नमस्कार, News Tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ आपका दोस्त vijay vidrohi। तो 2024 के लोकसभा चुनाव की तस्वीर कुछ कुछ साफ होती दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि बाईपोलर चुनाव होगा, यानी एक तरफ एनडीए गठबंधन होगा बीजेपी के नेतृत्व में, दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन होगा कांग्रेस के नेतृत्व में। अब बाईपोलर चुनाव होता है तो उसका मतलब है कि एक एक वोट का जुगाड़ है, एक एक वोट की मारामारी है, एक एक सीट को लेकर जद्दोजहद है। ऐसे में बीजेपी के एंगल से देखते हैं कि वो अतिरिक्त वोटों के जुगाड़ के लिए क्या-क्या कर रही है, क्योंकि अब बाईपोलर है तो एनडीए के साथ जितने धड़े हैं उन सब का बेस वोट है, इसी तरह इंडिया के साथ जितने धड़े हैं उनके साथ भी बेस वोट है। इसके अलावा कैंडिडेट जो खड़ा होगा उसकी जाति का वोट हो जाता है, इसके अलावा कुछ और वोट मिल जाता है गठबंधन के साथियों के कारण। तो मोटे तौर पर कहीं एनडीए बहुत मजबूत है, कहीं इंडिया ठीक-ठाक हालात में है, कहीं मजबूत है, कहीं दक्षिण में एनडीए नहीं है तो उत्तर में बहुत सारी जगह इंडिया नहीं है। मोटे तौर पर करीब-करीब बराबर जैसा बैठ रहा है, थोड़ा सा एनडीए को एज दिया जा सकता है वोट परसेंटेज के मामले में उस रूप में। लेकिन बीजेपी को तो 370 सीटें लानी है, एनडीए को तो 400 पार जाना है। इसके लिए आपको अतिरिक्त वोटों का जुगाड़ करना पड़ेगा। इसके लिए बीजेपी क्या-क्या उपाय कर रही है, 7-8 पॉइंट बहुत छोटे-छोटे, ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा, उसमें डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। एक फर्स्ट टाइम वोटर, 18 से 19 साल का 1 करोड़ 84 लाख वोटर, बीजेपी ने इसके लिए क्वाइन किया है पहला वोट देश के लिए, पहला वोट देश के लिए, ये उनका है। दूसरा है फ्लोटिंग वोटर। फ्लोटिंग वोटर पर अभी बात नहीं करना ठीक नहीं होगा, मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि फ्लोटिंग वोटर तो वो होता है जो अंतिम समय में तय करता है और चुनाव की जब घोषणा होगी तब तय करेगा, या जब जिस चरण में उसके इलाके में चुनाव होगा उसके 48 घंटे पहले तय होगा। लेकिन इस फ्लोटिंग वोटर को अभी से प्रभावित करना बहुत जरूरी है। इसके लिए बीजेपी दो तरह से काम कर रही है। एक, कार्यकर्ताओं से कहा गया है कि वो अपने 3 पड़ोसियों से संपर्क करें और तीनों पड़ोसियों को प्रेरित करें कि वो वोट देने के लिए आएं। बीजेपी को लगता है कि 3 में से अगर 2 भी उसके पक्ष में वोट देने के लिए आ गए तो उसका काम चल जाएगा। एक कहा गया है बूथ लेवल वर्कर से कि वो हर बूथ पर 20 लाभार्थियों के संपर्क में आए। 20 लाभार्थी यानी जिनको प्रधानमंत्री आवास योजना में घर मिला हो, या उज्ज्वला योजना में गैस सिलेंडर मिला हो, या हर घर नल के लिए जल की जो स्कीम है उसके तहत पानी का कनेक्शन मिला हो, या कहीं फसल बीमा का लाभ मिला हो, या किसान सम्मान निधि के तहत पैसा मिला हो, जनधन अकाउंट में पैसा आया हो, कम कोई एक स्कीम।
20 लाभार्थियों तक पहुँचना है, उनकी समस्याएँ जानने की कोशिश करनी है, उनको बार बार ये संदेशा भिजवाना है कि देखिए मोदी जी ने आपके लिए इतना कुछ किया, आगे जाकर करेंगे। और साथ ही साथ इन 20 लाभार्थियों में से 80 प्रतिशत वोट देने के लिए बूथ पर आए, इसकी पुख्ता व्यवस्था करनी है। बीजेपी मानकर चल रही है कि 80 प्रतिशत वोट देने आएगा, अगर इसमें कामयाब होती है तो बड़ी संख्या में उसके हिस्से में वोट देकर जाएगा। एक ये एक इनोवेटिव आइडिया है। तो एक और है कि बीजेपी के बड़े नेता अब ये कहने लगे हैं कि कांग्रेस से नेता तो ले लिए, अब कार्यकर्ता भी लेने हैं। यानी ये मौका भी नहीं छोड़ना कि कार्यकर्ता के कांग्रेस के पास कार्यकर्ता बच जाएँ, वैसे भी कार्यकर्ता कम बचे हैं। एक है यूथ को लेना। माना जा रहा है कि मोदी करीब आधी सीटों पर 250 सीटों पर युवाओं को मौका दे सकते हैं और युवा अगर पार्टी में मिल गया अच्छा किसी लोकसभा क्षेत्र में तो बहुत है, अच्छी बात है, नहीं तो अपोजिशन पार्टी में कोई अच्छा मिल गया तो वहाँ से खींच लाओ। ये भी स्कीम बनाई जा रही है। कुल मिलाकर मोदी को लगता है कि युवा होंगे, युवा चेहरे होंगे तो एंटी इनकम्बेंसी बिल्कुल नहीं होगी, पुराने चेहरों को रिपीट करेंगे तो एंटी इनकम्बेंसी झेलनी पड़ेगी। फिर फैटीग फैक्टर होता है, जैसे तीन बार कोई लगातार चुनाव जीत गया उसको विचार कर रही है पार्टी की एक्सेप्शनल केस में ही वो टिकट दिया जाए, नहीं तो नहीं दिया जाए। यानी ओबीसी है तो तीन या चार बार भी जीत जाए उसको टिकट दे दिया जाएगा। राजनाथ सिंह, गडकरी वगैरह को टिकट दिया जा सकता है, लेकिन बाकी सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर पार वालों को शायद टिकट नहीं दिया जाए। ये भी बीजेपी जुगाड़ करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि एक एक सीट का जुगाड़ करना है, एक एक अतिरिक्त वोट का जुगाड़ करना है। एक और दिलचस्प बात हुई है, अभी आ, चुनाव आयोग से बीजेपी के बड़े नेता मिले और उन्होंने क्या मांग की चुनाव आयोग से? चुनाव आयोग से कहा कि जो आरडब्ल्यूए के आरडब्ल्यूए अंकल हैं, यानी रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन जो होती हैं, जहां फ्लैट सोसाइटी में लोग रहते हैं, एक जगह आप जानते हैं कि 2000 फ्लैट, 3000 फ्लैट, 500 फ्लैट, उसमें रहने वाले वोटर करीब करीब 5000, 8000, 10000। तो चुनाव आयोग को कहा गया कि साहब ऐसे आप ऐसी व्यवस्था करें कि आरडब्ल्यू जो ये सोसाइटी वाले हैं, इन्हीं सोसाइटी के अंदर एक नीचे कॉमन हॉल होता है जहां सोसाइटी के लोग उठते बैठते हैं, किटी पार्टियां या बर्थडे पार्टियां वगैरह करते हैं, तो वहां पर आप बूथ लगा दीजिए या दो तीन और कमरे की व्यवस्था अगर ऐसी सोसाइटी कर सकती है ग्राउंड लेवल, ग्राउंड फ्लोर पर, तो इसकी व्यवस्था करा दीजिए। तो ये भी एक आइडिया है। एक तो ये देखा गया है कि जो रिटायर्ड लोग हैं आमतौर पर उसमें से एक बड़ा वर्ग बीजेपी का हिमायती है, प्रभावित है मोदी जी की नीतियों से। एक इस तरह वोट डलने लगेगा तो करीब करीब 100 परसेंट वोटिंग की चांसेस बढ़ जाएंगी।
नहीं तो भाई सोसाइटी में बंदा निकलेगा, फिर बाहर जाएगा, फिर धूप में खड़ा रहेगा, फिर उसकी बारी आएगी। यहाँ तो उसके लिफ्ट लेनी है, लिफ्ट से ग्राउंड फ्लोर पर पहुँचना है और देखेगा कि लाइन में अब पचास लोग हैं तो वापस चला जाएगा अपने फ्लैट में, एक घंटे बाद आ जाएगा जब दस लोग होंगे। तो ये एक नॉवल आइडिया। और चुनाव आयोग से कहा जा रहा है कि इसी लोकसभा चुनाव में, यही लोकसभा चुनाव जिसकी अधिसूचना आज से करीब दस बारह दिन में जारी हो जाएगी, तो उससे पहले ही आप जारी इसकी व्यवस्था कर दें। और चुनाव आयोग ने भी कुछ महीने पहले अपने जो रिटर्निंग ऑफिसर्स को इस तरह के संकेत भी दिए थे। ये एक नया आइडिया है जिससे वोट जो है उसको बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। आरएसएस भी इस तरह की कोशिश कर रहा है। फिलहाल तो बीजेपी कैंडिडेट्स के चुनाव में लगी हुई है। इसके लिए देखिए एक नहीं, दो नहीं, तीन एजेंसियां बताई जा रही हैं। तीन एजेंसियों से सर्वे कराया गया है। आरएसएस से अलग इनपुट लिया जा रहा है। पार्टी के केंद्रीय नेताओं को, जो मंत्री हैं उनको ऐसे इलाकों में भेजकर उनके जरिए आउट इनपुट लिया गया है। एक राज्य से दूसरे राज्य भेजे गए बीजेपी के नेता, जैसे राजस्थान के नेता झारखंड भेज दिए गए, झारखंड के नेता तमिलनाडु भेज दिए गए, तमिलनाडु के नेता उत्तर प्रदेश भेज दिए गए, ताकि वो जायजा लें कि वो जो कैंडिडेट किनका नाम चर्चा में है और कौन युवा है, कौन सोशल मीडिया पर सक्रिय रहता है। तो इस कदर इस कदर जमीनी स्तर पर, जिसको आप कह सकते हैं कि माइक्रो लेवल का जो इंतजाम है बीजेपी कर रही है, वो पन्ना प्रमुख, अर्ध पन्ना प्रमुख वाली बातें खत्म हुई, इससे आगे कहानी बढ़ गई है।